Hello friends, welcome to saleem ki gali. और दोस्तों, जैसे कि मैंने पिछली वीडियो में आप लोगों से 50 लाइक की रिक्वेस्ट की थी, तो आप लोगों ने उस वीडियो पर पूरे 50 लाइक कंप्लीट कर दिए हैं, तो इसके लिए मैं आप लोगों को दिल से धन्यवाद करना चाहता हूं। और दोस्तों, ये वीडियो भी एक सब्सक्राइबर की रिक्वेस्ट पर है और उनका कमेंट ये था कि जो गाड़ी की पार्किंग लाइट होती है तो वो पैसेंजर साइड वाली एक लाइट उनकी वर्क नहीं कर रही है, तो उसको कैसे ठीक करें। और दोस्तों, इसके अलावा एक कमेंट और आया हुआ है, तो मैं उस कमेंट को भी इसी वीडियो में कवर करने वाला हूं। तो कमेंट किया है हनी सिंह जी ने और उनका कहना है कि Headlight का बल्ब कैसे रिप्लेस करें। तो दोस्तों, ये वीडियो इसी टॉपिक पर होने वाली है। और दोस्तों, जो लोग मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं वो भी अपनी गाड़ी के लिए मेरे पास कमेंट कर सकते हैं। अगर आपकी गाड़ी में कोई भी प्रॉब्लम है किसी चीज से भी रिलेटेड, तो मैं उस पर भी वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करूंगा। तो तो दोस्तों, जो हमारी पैसेंजर साइड की Headlight होती है उसके पीछे काफी स्पेस होता है बल्ब को रिमूव और रिप्लेस करने के लिए, लेकिन हमारी जो ड्राइवर साइड की Headlight होती है उसके पीछे उतना स्पेस नहीं होता है और ये हमारा जो फिल्टर बॉक्स है ये लगा होता है। तो इसके लिए हमें जो है अपना फिल्टर बॉक्स को खोलना पड़ता है। जो इसका पाइप जा रहा है ये वाला, इसको हमें यहाँ से खोलना पड़ेगा, तभी हमें उतना स्पेस मिल सकता है जिससे कि हम अपने Headlight के बल्ब को आसानी से रिप्लेस कर सके। तो मैं ड्राइवर साइड की Headlight पे इसलिए काम करके दिखा रहा हूँ आपको क्योंकि इधर का बल्ब रिप्लेस करना थोड़ा ज्यादा मुश्किल होता है कंपेयर टू पैसेंजर साइड। तो दोस्तों, इसके लिए हमें सबसे पहले अपनी Headlight को खोलना पड़ेगा और इसके लिए इसमें दो नट दिए हुए हैं, तो इसके लिए लगेगा इसमें दस नंबर का टूल। अगर आपके पास दस नंबर का टूल नहीं है तो आप इसे प्लास से भी खोल सकते हो, उससे भी ये इजिली नट खुल जाएगा। तो मैंने वीडियो को थोड़ा फास्ट कर दिया है ताकि आप लोगों का टाइम ज्यादा खर्च ना हो। और दोस्तों, जो लोग मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं या मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि मैं हर हफ्ते ऐसी वीडियो डालता रहता हूं अपने चैनल पर। और दोस्तों, एयर फिल्टर के पाइप को खोलने के लिए हमें ये वाला नट खोलना पड़ेगा, तो मैं जल्दी से इस वाले नट को खोल लेता हूँ। और ये हमारा एक नट तो खुल चुका है और अभी इसको खोलने के बाद ये वाला नट खोलना है, तो मैं जल्दी से इस वाले नट को भी खोल लेता हूँ। दोनों नट को खोलने के बाद जो हमारा एयर फिल्टर का पाइप है इसको यहाँ से हटा देना है। इसके बाद जो ये वायर क्लिप में फंसा हुआ है इस पे थोड़ा सा जोर लगाना है और इसको भी यहाँ से हटा देना है। ये जैसे निकल जाता है तो एयर फिल्टर के बॉक्स के चारों क्लिप्स हमें खोलने पड़ेंगे, तो इसको एक एक करके मैं पहले खोल देता हूँ। चारों क्लिप्स खोलने के बाद जो हमारे एयर फिल्टर बॉक्स का ढक्कन है इसको ऊपर को उठाना है और उठाने के बाद ये आराम से यहाँ से निकल जाएगा। और इसको निकालने के बाद इसको एक साइड पे रख देना है। और उसके बाद मैं आपको बता दूं, जो हमारी Headlight होती है उसका मेन बल्ब इस कवर के पीछे होता है, तो इस कवर को खोलने के लिए एंटी क्लॉकवाइज घुमाना है और ये कवर इजिली बाहर निकल जाएगा। और दोस्तों, यहाँ पे जो ये लगा हुआ है ये हमारी Headlight का मेन हेलोजन बल्ब है, तो इसको यहाँ से निकालने के लिए हमें जो है ये जो पिन टाइप का लॉक दिख रहा होगा इसके साथ ये लॉक रहता है, तो इस पिन को यहाँ से रिमूव करने के लिए इसको थोड़ा सा पुश करेंगे और ये यहाँ से अनलॉक हो जाएगा हमारा मेन बल्ब। अनलॉक करने के बाद सिंपली पिन को थोड़ा सा ऊपर उठाना है और बल्ब को बाहर की साइड खींच लेना है। तो दोस्तों, ये हमारा बल्ब जो है बाहर निकल आया है कुछ इस तरीके से। और अब इस बल्ब को इस कपलर से अलग करना है, तो इसके लिए एक हाथ से कपलर को पकड़ना पड़ेगा कस के और दूसरे हाथ से बल्ब को पकड़ना पड़ेगा और इसमें थोड़ा जोर लगाना है, तभी ये बाहर निकल के आएगा हमारा बल्ब। तो देख सकते हो दोस्तों, मैं इसको कैसे बाहर निकाल रहा हूँ। और देख सकते हो दोस्तों, हमारा बल्ब बाहर आ चुका है। और दोस्तों, क्योंकि मेरा बल्ब खराब नहीं है तो मैं इसी बल्ब को वापस लगा दूंगा। तो आपको अगर दूसरा बल्ब खरीदना हो तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप उसको खरीद सकते हैं वहाँ से जाके। और अब मैं इसको आपको लगाने का तरीका भी बता देता हूँ। तो इसको पकड़ के सिंपली यहाँ पे रखना है और जोर से इस पे दबाव डालना है तो ये इजीली अंदर चला जाएगा। तो हमारा बल्ब कुछ इस तरीके से वापस लग जाता है। और अब मैं आपको ये भी बता देता हूँ कि इसको अनलॉक तो हमने कर लिया था, अब इसको लॉक कैसे करना है वहाँ पर। तो इसके लिए सिंपली पिन को ऊपर उठाना है और जहाँ पर बल्ब को हम फिट करने वाले हैं वहाँ पर देख लेना है कि जो ये कट्स बने हैं तीन, तो ये बल्ब हमारा वहीं पर फिट होएगा, ठीक है। इस बल्ब की स्टील प्लेट में भी ये कट्स बने हैं ऐसे थोड़े उभरे हुए, तो इन तीनों कट्स को उस गैप के अंदर फिट कर देना है। ये देखो दोस्तों हमारा बल्ब वहाँ पर फिट हो चुका है। और अब सिंपली इस पिन को जो है लॉक कर देना है कुछ ऐसे, ठीक है। ऐसे नीचे पुश करना है और इसको वहां पर पिन को लॉक कर देना है कुछ इस तरीके से। ये देख सकते हो दोस्तों हमारी पिन ये लॉक हो चुकी है और बल्ब भी अच्छे तरीके से लग चुका है, ठीक है दोस्तों। और इसके बाद दोस्तों जो इसके पीछे का कवर होता है तो वो भी मैं आपको लगाना बता देता हूँ कैसे लगाना है। तो इस कवर को इसके ऊपर रखना है हेडलाइट के ऊपर और ऐसे क्लॉकवाइज इसको घुमा देना है, तो सिंपली ये हमारा कवर भी लग जाएगा, ठीक है दोस्तों। Headlight bulb चेंज करना तो आप लोग सीख ही गए होंगे दोस्तों। तो अब बात कर लेते हैं हमारी जो पार्किंग लाइट होती है उसको कैसे चेंज करना है। तो उसके लिए दोस्तों हमें पूरी हेडलाइट अपनी बाहर निकालनी पड़ेगी और सिंपली हेडलाइट को खींच के बाहर निकाल लेना है थोड़ा सा। और इसके बाद ये जो हमारी पार्किंग लाइट होती है इसके ठीक पीछे ही इसका बल्ब होता है ये वाला, ठीक है दोस्तों। इसको रिमूव करने के लिए यहाँ से इसको एंटी क्लॉकवाइज घुमाना है थोड़ा सा और उसके बाद ये बल्ब हमारा बाहर निकल जाता है ऐसे। और अब बात कर लेते हैं बल्ब को कपलर से बाहर निकालने की, क्योंकि दोस्तों इसका तरीका थोड़ा सा अलग है। जैसे हमने अपनी हेडलाइट वाले बल्ब को खींच के कपलर से अलग कर दिया था, ये वाला बल्ब थोड़ा अलग तरीके से बाहर निकलेगा और इसका बड़ा सिंपल सा तरीका है। और मैं आपको बिल्कुल सिंपल वे में बता देता हूँ। जो हमारे घर के अंदर बल्ब होल्डर लगे होते हैं, आपके घर में भी लगे होंगे, आपने भी कभी बल्ब चेंज किया होगा, तो सेम वही प्रोसेस इस पे करना है। तो बल्ब को थोड़ा सा ऐसे पुश करना है और इसको एंटी क्लॉकवाइज घुमा देना है, तो ये हमारा बल्ब इजीली बाहर निकल आएगा। और दोस्तों पार्किंग बल्ब भी आपको चेंज करना आ गया है, तो अब मैं जल्दी से इसको बंद करके दिखा देता हूँ। तो बंद करने के लिए सिंपली इसको डालना है इसमें और क्लॉकवाइज घुमा देना है, तो कपलर में बल्ब हमारा लग जाएगा। और अब इसको हमें इसकी अपनी जगह पे फिट कर देना है। तो फिट करने के लिए इसको सिंपली उसके अंदर डालना है और क्लॉकवाइज घुमा देना है, तो ये भी हमारा लॉक हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। और अब मैं जल्दी से हेडलाइट के दोनों नट को टाइट कर देता हूँ। और इसके बाद जो हमारा एसी फिल्टर का बॉक्स है उसको कैसे बंद करना है तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ। एयर फिल्टर के बॉक्स को बंद करने के लिए सिंपली इसके ढक्कन को उठा के इसके ऊपर रखना है। अच्छे से सेट करने के बाद जो इसका पाइप है इसके जहाँ पर नट लगते हैं उसको उसमें डाल देना है। उसके बाद जो है हमारे चारों क्लिप्स जो है उसको बंद कर देना है, ठीक है दोस्तों। और इसके बाद जो ये वायर लटका हुआ है इसको इसके क्लिप के अंदर फंसा देना है। और अब हमारा एयर फिल्टर का जो पाइप है उसके जो है नट हमें जल्दी से कस देने हैं। अब लाइट को चेक करके देख लेते हैं वर्क कर रही है या नहीं। तो दोस्तों हमारी लाइट बिल्कुल प्रॉपरली वर्क कर रही है, पार्किंग लाइट भी और हेडलाइट भी।
तो दोस्तों ये था एक सिंपल सा तरीका अपनी गाड़ी की पार्किंग लाइट को ठीक करने का। आज की वीडियो में फिलहाल इतना ही, अगली वीडियो आने तक के लिए बाय दोस्तों।